नेक्स्ट जो है ऑपरेशन वो है intersection of sets. Intersection of sets क्या होता है? तो देखो यूनियन में क्या होता है ना, हम थोड़ा दिल बड़ा कर लेते हैं, हम बोलेंगे तू भी आ जा यार, तू भी आ जा, है ना, तू भी आ जा, चलो तू भी आ जा। लेकिन intersection में क्या करते हैं, हम सिर्फ कॉमन एलिमेंट लेते हैं, है ना, ऐसे ऐसे एलिमेंट्स चुनते हैं जो ए में भी हो at the same time B में भी हो, तभी हम सिलेक्ट करेंगे ए intersection बी में, अदरवाइज नहीं करेंगे। इसको डिनोट कैसे करते हैं आप देखो इधर जरा, तो ए intersection बी जो है वो उल्टा यू, उल्टा यू, उल्टा you is intersection, है ना, और उसके बाद सीधा यू जो है वो यूनियन। सिंबल याद कर लेंगे। अब इसको अगेन हम लोग कैसे देखेंगे, एग्जाम्पल की हेल्प से देखेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एग्जाम्पल क्या कहता है, intersection of set, set A ये दिया है, सेट बी ये दिया है। अब हमें क्या करना है, हमें बहुत ही पिकी होना है, हमारा दिल इतना बड़ा नहीं है यूनियन जैसा। intersection में क्या करना है, हमको सिर्फ कॉमन चीजें छाटनी है। तो आप देखो 1 दोनों में कॉमन है, तो मेरे intersection में क्या आएगा, 1 आएगा। 3 भी दोनों में कॉमन है, बस इसके अलावा देखो तो कोई कॉमन ही नहीं है। तो ए intersection बी की मैं बात करती हूँ ना अगर, तो उसमें दो ही एलिमेंट्स आएंगे अगर आप ध्यान दो तो, ठीक है। देखो ए intersection बी, intersection मतलब ये, अब आप मुझे एलिमेंट्स भरवाओ जरा। ए में है 1 2 3 4 5, तो 1 और 3 ये तो कॉमन है, ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है, राइट। तो 1 और 3 तो कॉमन है। उसके बाद ए में बताओ क्या आ रहा है, तो मैम ए में आ रहा है 2, फिर 4, फिर 5, तो 1 2 3 4 5। क्या ए के सर्कल में सारे के सारे मैंने लिख दिए? Yes ma'am. अब उसके बाद बी में 1 और 3 तो बी के सर्कल में आ ही रहा है, 9 और 12 और लिख दो, तो बोलो हमारा क्या हो गया, ये वेन डायग्राम कंप्लीट हो गया। अगर मैं आपसे पूछूं कि ए intersection बी क्या होगा, तो आप देख लो 1 और 3 दोनों में कॉमन है, ये कॉमन हिस्सा जो है ना वही intersection होता है। तो ये क्या आ जाएगा 1, 3, है ना, 1, 3, I can see, ठीक है, 1, 3। जिन जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है तो मैं उनको कुछ बोलूंगी नहीं, ठीक है। 1, 3 क्लियर है, intersection done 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 done. अब क्या हम रेडी हैं वेन डायग्राम के थ्रू intersection पढ़ने में? यही तो मतलब मजेदार बात है ना। यहाँ पे देखो तो तीन केसेस हमने शुरुआत से पढ़ रहे हैं कि दोनों की लड़ाई हो गई है, है ना, यहाँ पे दोनों के बीच में कुछ intersection है, और यहाँ पे क्या है, A is contained in B completely. तो अब हमें intersection वाला देखना है, है ना। हर वेन डायग्राम में सब कुछ दिखेगा आपको, क्या जो पूछा जा रहा है ना वो शेड करना है। तो आपको इस बार बोला है कि कौन सा एरिया शेड करना है, ए intersection बी का। तो पहले कौन सा करें बताओ, ये वाला करते हैं क्या? पहले ये वाला कर लेते हैं। तो आपको ए intersection बी का एरिया शेड करना है। तो देखो ये देखो, A intersection B मतलब ऐसा हिस्सा जो ए में भी आ रहा है और जो बी में भी आ रहा है, तो वो तो बीच वाला ही हिस्सा हो गया, है कि नहीं, है ना। तो I can see एकदम डन, ओके। चलो A intersection B यहाँ पे, अब यहाँ पे हमारे साथ स्कैम हो गया है बच्चों, कोई बता सकता है कि ये क्या स्कैम है? intersection मतलब हमें ऐसा रीजन ढूंढना है जो ए में भी आ रहा है और जो बी में भी आ रहा है, तो यहाँ पे तो कोई भी शेडिंग नहीं होगी, तो आप लिख दो बिग बड़ा बड़ा नो शेडिंग, कोई एरिया ही नहीं है, कोई सेट ही नहीं है, कुछ है ही नहीं, कॉमन ही नहीं है। तो इस वाले केस में A intersection B क्या आ जाएगा बच्चों? नल सेट आ जाएगा, कुछ कॉमन निकल ही नहीं रहा है। आप जबरदस्ती थोड़ी उसके हाथ धो के पीछे पड़ जाएंगे और बोलेंगे अरे निकल निकल कॉमन निकल, है ना, तो इसलिए नो शेडिंग। अब यहां देखते हैं कि ऐसा हिस्सा जो ए में भी आ रहा है और जो बी में भी आ रहा है, ये भी थोड़ा ट्रिकी है। ऐसा हिस्सा जो ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है, तो पता है ऐसा हिस्सा कौन सा होगा? ऐसा हिस्सा जो ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है, तो वो तो पूरा सेट ए ही है। आप देखो अंदर वाला सर्कल पूरा intersection है, है ना। मतलब आपको अगर मैं ऐसे बताऊं तो ये वाला पता है केस कैसा होगा, ए होगा 2, 3 और बी होगा 1 2 3 4, ठीक है। तो आप A intersection B निकालोगे, ऑफ कोर्स निकालोगे, तो A intersection B कितना आएगा बताओ? आप तो कॉमन एलिमेंट्स देखोगे, आप बोलोगे 2, अच्छा कॉमन 2 है, और आप बोलोगे 3, खत्म। तो आप ध्यान से देखो तो A intersection B खुद ए ही तो आ गया, A intersection B खुद ए ही तो आ गया। इसका मतलब A intersection B इस केस में क्या आ गया? ए आ गया बच्चों, ए वाला ही तो कॉमन पार्ट हो गया, है ना, ए वाला ही तो कॉमन पार्ट हो गया। बोलो क्लैरिटी है क्या? एकदम क्लैरिटी होनी चाहिए इस केस की और इस केस की, क्योंकि इसमें intersection तो सब बता देते हैं, अगर है तो हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। चलो ओके, है ना। अब यस, सेम सिमिलर दो पॉइंट्स, मतलब कुछ पॉइंट्स है, चार पॉइंट्स है एक्चुअली, तो हम चार पॉइंट्स को समझते हैं कि क्या सीन है, क्या बोल रहे हैं। तो लिखा है A intersection B जो है वो सबसेट होगा ए का, ऑफ कोर्स कोई भी आप केस ले लो, है ना। तो ये पॉपुलर केस है, इसको ले लेते हैं। A intersection B मतलब ये वाला एरिया, क्या ये वाला एरिया, क्या ये वाला एरिया जो बीच वाला है वो पार्ट नहीं होगा पूरे ए सेट का? ये बीच वाला एरिया जो शेड किया है वो पार्ट नहीं होगा क्या ए सेट का? ऑफ कोर्स होगा। तो मतलब A intersection B is contained in, या फिर बोल देंगे subset of A. And similarly ये भी तो सेम ही हो गया ना, A intersection B वो सबसेट बी का भी हो गया। तो ये दोनों तो साथ साथ में चल रहे हैं, अगर ये ट्रू है तो ये भी होगा, इसकी क्या गलती है, तो ये तो साथ साथ में चल रही है, है ना। अब ये देखते हैं, अब ये क्या बोल रहा है, यूनिवर्सल सेट यूनिवर्सल सेट मतलब रेक्टेंगल और ए का यूनियन निकाल रहे हैं ना, नहीं सॉरी intersection निकाल रहे हैं, तो यूनिवर्सल सेट और ए का intersection निकाल रहे हैं मतलब कॉमन एरिया निकाल रहे हैं, तो ऑफ कोर्स क्या आएगा, ए ही तो आएगा। आप देख रहे हो वेन डायग्राम से कैसे तस्वीर साफ हो जाती है, ठीक है। उसके बाद ए intersection फाई, अच्छा देखते हैं ए intersection फाई, तो आप कोई सेट भी ले सकते हो इसको समझने के लिए। जैसे एक सेट है नल सेट जिसमें कुछ भी नहीं है, और एक सेट है क्या है जिसमें 1, 2 है, है ना। एक सेट है जैसे समझ लो नल सेट है, बी सेट को नल सेट ले लिया जिसमें कुछ भी नहीं है, और ए सेट में दो एलिमेंट है। अब मैं बोलूं इनका intersection लेके बताओ, तो आप बोलोगे अच्छा मैम intersection, intersection का मतलब तो यही होता है ना कि कॉमन एलिमेंट्स लिख लो। तो यार कॉमन तो है ही नहीं कुछ, इसमें कुछ है नहीं, इसमें जो है वो ऑफकोर्स इसमें नहीं होगा। तो नल सेट का किसी के साथ भी intersection लोगे तो कुछ भी कॉमन नहीं आएगा ना, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो गया, नल सेट हो गया। ये जस्ट नोट है, मतलब आपको ये सोचने पे मजबूर करता है कि अच्छा ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा। इससे क्या होता है, इसको सोचने से आपकी सोच बड़ी हो जाती है, आपके न्यूरॉन्स एक्टिव हो जाते हैं और आपको intersection जो है टॉपिक वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है। जो भी कंफ्यूजन रहता है ना वो धीरे धीरे क्लैरिटी की तरफ बढ़ता जाता है। ओके चलो, all right.
Keep imbibing. We believe in you.